बेटा देखो प्रोकैरियोट्स में ट्रांसक्रिप्शन हम लोग देखते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन कैसे हो रहा है, ये बैक्टीरिया वगैरह में। तो ये प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन में सबसे पहले हम लोग रिक्वायर्ड मटेरियल्स देख लें कि हमें ट्रांसक्रिप्शन के लिए क्या क्या चाहिए। अगर हमें ये पता चल जाए कि हमें क्या क्या चाहिए तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। रिक्वायर्ड मटेरियल्स क्या क्या है ट्रांसक्रिप्शन के लिए, क्या क्या चीज चाहिए। तो सबसे पहले तो भाई डी एन ए चाहिए। डी एन ए बिना तो कुछ होगा नहीं क्योंकि ये टेम्पलेट मॉलिक्यूल है, इसी से तो भाई जो है आ, क्या कहते हैं आ, अब मतलब फॉर्मेशन होगा आर एन ए का। दूसरा जो है हमको ribonucleotide, ribonucleoside, ribonucleoside site, ribonucleoside monotriphosphate चाहिए, ट्राइफॉस्फेट, राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट चाहिए। तो राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट फास्फेट चाहिए। कैसे बनते हैं आप थोड़ा सा इसको देख लें। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि ये राइबोएडेनोसिन मोनोफॉस्फेट है, ये राइबोग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट है, ये राइबोसाइटिडीन मोनोफॉस्फेट है, ये देखिए साइटिडीन मोनोफॉस्फेट है, और राइबोयूरिडीन मोनोफॉस्फेट है। ये सेल के साइटोप्लाज्म में इनएक्टिव फॉर्म में पड़े हैं क्योंकि प्रोकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन होगा कहाँ पे? प्रोकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन साइटोप्लाज्म में होता है। तो अब ये सब इनएक्टिव फॉर्म में पड़े हैं, इनको एक्टिव करने के लिए आप ए टी पी का इस्तेमाल करेंगे और ए टी पी जब इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर एक एंजाइम लगाएंगे जिसका नाम फास्फोराइलेज है। ये फास्फोराइलेज क्या करता है, ये फास्फोराइलेज इनको ribo adenosine triphosphate, riboguanosine triphosphate, ribocytidine triphosphate, ribo uridine triphosphate, मतलब इनको ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट कर देता है, इनको एक्टिव मोड में लाता है। ये काम कहाँ हो रहा है? ये काम हो रहा है, ये सेल है, ये इसका डी एन ए मॉलिक्यूल है और यहाँ पर साइटोप्लाज्म में सारी घटनाएं हो रही हैं। तो ये चाहिए हमको, हमको एक एंजाइम चाहिए। हमको अगर एंजाइम्स का नाम है, कौन सा एंजाइम चाहिए? हमको एक एंजाइम चाहिए जिसका नाम है D N A dependent D N A dependent R N A polymerase. D N A dependent कौन सा पॉलीमरेज? आर एन ए polymerase. ये एंजाइम चाहिए। ये प्रोकैरियोटिक सेल में ये सिंगल होता है, यूकैरियोटिक सेल में इसकी संख्या तीन होती है। आपको ये भी सीखना है। तो अगर हम प्रोकैरियोट से पढ़ रहे हैं तो ये सिंगल एंजाइम मात्र है, मतलब प्रोकैरियोटिक सेल में एक एंजाइम मात्र है जो ट्रांसक्रिप्शन की तीनों प्रक्रियाएं अकेले पूरा करता है।
इसको अगर रिप्रेजेंट करें सिंगल एंजाइम है तो इसका फार्मूला है alpha two beta beta dash omega sigma. अगर ये ऐसे देखें आप, ये इसमें छह यूनिट है, ये अल्फा है, देखिए अल्फा है, अल्फा डैश है, ये बीटा है, ये बीटा डैश है, ये ओमेगा है। और अगर इसमें सिग्मा यूनिट आपने निकाल दिया तो इसे हम लोग कोर एंजाइम कहते हैं। आपको ये बात सीखना है कि अगर इसकी सिग्मा यूनिट अलग हो गई तो इसे कौन सा एंजाइम कहते हैं, कोर एंजाइम। और अगर इससे सिग्मा यूनिट जुड़ी हुई है, ये देखिए अगर इससे सिग्मा यूनिट जुड़ी है, अल्फा है, अल्फा डैश है, बीटा है, बीटा डैश है, ओमेगा है, सिग्मा है, तो इसे हम लोग होलो एंजाइम कहते हैं। आपको ये बात भी सीखनी पड़ेगी, बिना सीखे आपको कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। तो आपको ये चाहिए। डी एन ए के हेलिक्स को खोलने के लिए किसी भी किसी भी प्राइमर की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि जैसे डी एन ए के ट्रांसक्रिप्शन, डी एन ए का जब रिप्लिकेशन हो रहा था तो हमें प्राइमर चाहिए था, तो लिख लीजिए no any prime R N A primer. किसी भी आर एन ए प्राइमर की कोई जरूरत नहीं है, नो एनी आर एन ए primer, किसी भी प्राइमर की कोई जरूरत नहीं है। तो हमें ये एंजाइम चाहिए, सिंगल एंजाइम चाहिए, हमें कोई प्राइमर नहीं चाहिए, हमें ये ट्राइफॉस्फेट चाहिए और डी एन ए का मॉलिक्यूल चाहिए। तो अब प्रोकैरियोटिक्स कहाँ पे हो रहा है, अगर हम पूछें प्रोकैरियोटिक साइटो कहाँ हो रहा है ट्रांसक्रिप्शन, तो आप लिखेंगे sir takes place in cytoplasm, takes place in cytoplasm मतलब प्रोकैरियोटिक सेल के साइटोप्लाज्म में ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है। टाइम पूछा जाए कौन सा, तो आप कहेंगे sir G one and G two phase of cell cycle, मतलब जो सेल साइकिल है उसके जी वन और जी टू फेज में आपको ये दिखाई पड़ेगा। ये देखिए G one and G two phase of cell cycle, मतलब आपको प्रोकैरियोटिक सेल के साइटोप्लाज्म में दिखाई पड़ेगा। और कौन सा फेज होगा, जी वन और जी टू फेज होगा सेल साइकिल का, जिसमें आपको ट्रांसक्रिप्शन दिखाई पड़ेगा। तो आपको ये ट्राइफॉस्फेट चाहिए, ये एंजाइम चाहिए, किसी तरह की किसी प्राइमरी की कोई जरूरत नहीं है। अगर हम स्टेप्स की बात कर लें कि टोटल स्टेप्स कितने होते हैं इस ट्रांसक्रिप्शन में, तो अगर आप स्टेप्स की बात करते हैं तो ट्रांसक्रिप्शन में मेनली तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है जिसे हम लोग इनिशिएशन कहते हैं, अभी हम आपको फिगर बना के दिखाते हैं, इनिशिएशन, ये पहला स्टेप होता है, याद कर लीजिए। दूसरा स्टेप होता है जिसे इलोंगेशन कहते हैं, ये स्टेप होता है दूसरा वाला। और तीसरा स्टेप होता है जिसे हम लोग टर्मिनेशन कहते हैं। मतलब तीन प्रक्रिया में प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाता है। तो पहला स्टेप है इनिशिएशन, दूसरा स्टेप है इलोंगेशन, तीसरा स्टेप है टर्मिनेशन। प्रोकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन का ये स्टेप है। आइए देखा जाए। अब आप यहां पर देखें, सबसे पहला स्टेप डालें कि इनिशिएशन क्या होता है। अगर आप इनिशिएशन देखें तो ये देखिए इनिशिएशन, ये टॉपिक है सबसे पहला। ये हमारा डी एन ए का मॉलिक्यूल है, आपकी एन सी ई आर टी ने ऐसे बना रखा है। ये देखिए डी एन ए का हमारा मॉलिक्यूल है इस तरह से। इस डी एन ए के मॉलिक्यूल में यहां देखिए आप, डी एन ए का मॉलिक्यूल है। तो अब ये जो एंजाइम है D N A dependent D N A polymerase, अगर आपको इनिशिएशन लिखना है पोलरिटी लिख लीजिए, थ्री प्राइम है, फाइव प्राइम है, ये थ्री है, फाइव प्राइम है, लिखना है तो आप लिखेंगे D N A dependent D N A polymerase, D N A dependent D N A dependent D N A polymerase, D N A polymerase. ये पूरा एंजाइम नहीं, इसके सिर्फ एक यूनिट, कौन सी यूनिट अगर आपको ध्यान रखना है तो इसमें ये जो सिग्मा यूनिट है, इसकी कौन सी यूनिट है, सिग्मा यूनिट है। ये यूनिट जो है बाइंड कर जाएगी, बाइंड कर जाएगी किसके साथ, प्रमोटर के साथ। प्रमोटर कहां पे होता है मैंने आपको पहले बता रखा है, प्रमोटर से बाइंड कर जाएगी। अगर आपको फिगर दिखाना है तो आप इसे दिखा दीजिए, किसी एक जगह पर ये जाके ऐसे सिग्मा यूनिट ऐसे बाइंड कर जाएगी। जब ये बाइंड कर जाएगी D N A dependent D N A polymerase की ये यूनिट, ये जो यूनिट है जिसको सिग्मा यूनिट कह रहे हैं, तो मतलब ये सिग्मा यूनिट इनिशिएशन का काम करती है, प्रक्रिया को शुरू करती है। तो एक तो प्रमोटर से जब बाइंड कर जाएगी तो it unwinds D N A, it unwinds D N A helix, D N A की हेलिक्स को ये खोल देगी। मतलब आपको ये समझना है कि जैसे ही ये बाइंड करेगी सिग्मा सब यूनिट तो डी एन ए का हेलिक्स अपने आप खुल जाएगा। ये देखिए अपने आप डी एन ए का हेलिक्स खुल जाएगा और जैसे ही डी एन ए का हेलिक्स खुलेगा, ये देखिए डी एन ए के हेलिक्स को अपने आप ही खोल देगी बिना किसी प्रक्रिया के। डी एन ए मतलब यहां पर किसी हेलिकेज या अनवाइंडेज की कोई जरूरत नहीं है, किसी भी हेलिकेज या अनवाइंडेज की कोई जरूरत नहीं है। तो ये सिग्मा सब यूनिट जो है प्रमोटर पे जाके जुड़ती है और ये पहला स्टेप शुरू करती है जिसको इनिशिएशन कहते हैं। एक बात और करेगी, अब अगर यहां पर डी एन ए पे आप इस बात को समझें या बड़ा कर देता हूं मैं आपको समझाने के लिए, ये देखिए अगर यहां पर ये डी एन ए का मॉलिक्यूल है और इन्होंने ये हेलिक्स यहां पर जाके खोल दिया, ऐसे देखिए इस तरह से डी एन ए की हेलिक्स खुल गई है यहाँ पे। तो अगर डी एन ए की हेलिक्स यहाँ पर खुल गई है तो यहाँ पर नाइट्रोजन के बेस होंगे डी एन ए के, बिल्कुल जाहिर सी बात है। मान लीजिए यहाँ पर एडेनिन है, डी एन ए की पोलरिटी है three prime to five prime, यहाँ थाइमिन है, एडेनिन है, थाइमिन है, एडेनिन है, साइटोसिन है, ग्वानिन है, जैसा आपने बेस पेयर ऑलरेडी पढ़ रखे हैं पहले से, ऐसे डी एन ए के बेस पेयर पड़े हैं। अगर यहाँ ए है तो यहाँ टी है, यहाँ टी है तो यहाँ ए है, यहाँ ए है तो यहाँ टी है, यहाँ ए है, यहाँ टी है, जी है, सी सी है, जी है, सी है और टी है। ये डी एन ए का बेस है और इसको इसने खोल दिया। जब इस पे खोल दिया तो काम और करेगी, अब ये क्या करेगी, it binds It binds कौन सा? Ribonucleoside triphosphate, ribonucleoside triphosphate. ये पहले राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट को ले आके जोड़ देगी, राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट को जोड़ देगी। ये जो एंजाइम है D N A dependent D N A R N A polymerase, ये जब कभी भी रिएक्शंस को कैटलाइज करता है तो रिएक्शंस का डायरेक्शन हमेशा five prime to three prime होता है। ये देखिए, तो मैं अगर आपसे पूछूं कि डी एन ए पे एडेनिन है, इसके सामने आर एन ए का कौन सा फैक्टर जुड़ेगा, तो आप सिंपली बोलेंगे सर ए के सामने टी जुड़ेगा या यू जुड़ेगा। आप बोले यूरिडीन मोनोफॉस्फेट जुड़ेगा या यूरिडीन ट्राइफॉस्फेट जुड़ेगा। आप कहेंगे सर यूरिडीन ट्राइफॉस्फेट जुड़ेगा, क्योंकि आपने यूरिडीन मोनोफॉस्फेट को ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट कर दिया है। इस ए के सामने टी ही you जुड़ेगा क्योंकि आर एन ए बना रहे हैं। तो ये देखिए, आपको अगर आर एन ए बनाना है आप यहां लिखिए फाइव प्राइम और यहां पर आप सबसे पहले ए के सामने यू को ले आके जोड़ दीजिए, क्योंकि ये स्ट्रैंड है, टेम्पलेट स्ट्रैंड है जिससे आर एन ए का फॉर्मेशन होना है, टेम्पलेट स्ट्रैंड है जिससे आर एन ए का फॉर्मेशन होना है। तो प्रक्रिया शुरू कौन करता है? क्या D N A dependent R N A polymerase शुरू करता है? नहीं। कौन शुरू करता है? D N A dependent R N A polymerase की ये जो सिग्मा सब यूनिट है, ये जो सिग्मा सब यूनिट है, ये प्रक्रिया को शुरू करती है। सिग्मा सब यूनिट है जो प्रक्रिया को शुरू करती है। अब दूसरी प्रक्रिया देखिए, जब इनिशिएशन हो जाता है तो दूसरी प्रोसेस है इलोंगेशन। दूसरी प्रोसेस इलोंगेशन। तो अगर इलोंगेशन देखा जाए तो होना क्या है? अब कुछ नहीं होना है। अगर आपको ये बात इनिशिएशन के बाद इलोंगेशन देखना है तो ऐसे आप बनाइए, ऐसे बनाइए, ऐसे बड़ा सा डी एन ए का एक मॉलिक्यूल बनाइए। यहाँ पर कोई प्राइमर तो लगना नहीं है, आप ऐसे करिए, ऐसे करिए, फिर ऐसे इसको डी एन ए को थोड़ा सा सजा दीजिए, जैसे आप काजल लगा के तेरी आंखों का ये काजल करते जाते हैं, ऐसे इसके भी आंखों में काजल लगा दीजिए। लगा दिया आपने। ये डी एन ए है हमारा, ये जिसपे जिसका जिससे आर एन ए का फॉर्मेशन होना है। अब आप देखिए यहां पर क्या था, ए था, टी था, A T A C G G, फिर देखिए सी जी और ए। अब इसका उल्टा यहां नहीं लिखना, चाहे आप लिख भी सकते हैं लेकिन हमें नहीं लिखना है, हम सीधे काम की बात करते हैं। ये हमारा फाइव प्राइम है और इसी में आर एन ए अब थ्री प्राइम पे बढ़ना शुरू करेगा। तो आप देखिए ये ए के सामने क्या आएगा, यू, टी के सामने ए, ए के सामने यू, टी के सामने ए, यू के सामने ए के सामने यू, सी के सामने जी, जी के सामने सी, सिक्स जी के सामने सी, सी के सामने जी, जी के सामने सी। अब ये कौन है, कौन बन रहा है भाई? ए के सामने you, polarity क्या होगी, थ्री प्राइम। ये कौन बन गया? ये जो रेड कलर का बन रहा है ये कौन है? आप कहेंगे सर ये तो आर एन ए बन रहा है। किस स्ट्रैंड से बन रहा है? आप कहेंगे सर टेम्पलेट स्ट्रैंड से बन रहा है। तो आखिर यहां पर ये जो नाइट्रोजन के बेस जोड़े जा रहे हैं, इसे जोड़ कौन रहा है?
इस नाइट्रोजन को बेस को जोड़ने के लिए ये जिम्मेदार है कोर एंजाइम। तो अब देखिए यहां पर पहले लाइन लिखिए, elongation, elongation is performed by, elongation is performed performed by, elongation is performed by, elongation is performed by, लिखिए कोर एंजाइम। मतलब अगर आपसे ये पूछे कि बताइए कि इस ट्रांसक्रिप्शन में जो ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है उसमें D N A dependent R N A polymerase किस रिएक्शन को कैटलाइज करता है, तो आपको जवाब देना है इलांगेशन को कैटलाइज करता है। कौन, क्या D N A dependent R N A polymerase का होलो एंजाइम या कोर एंजाइम, तो आपको जवाब जवाब देना है कोर एंजाइम करता है। ये जो कोर एंजाइम टर्म लिखा है वो यहां से लिखा गया है। क्या होगा, आप ऐसे लिख दीजिए ribo nucleoside, ribo nucleo ribo, फिर से एक बार मैं कंफर्म कर दूं, ribo nucleoside, ribonucleoside triphosphate, ribonucleoside triphosphate is added one by one, एक के बाद एक जुड़ता जाएगा, added one by one, ribonucleoside triphosphate added one by one, एक के बाद एक जुड़ते जाते हैं और इस तरह से रिएक्शन पूरी होती चली जाती है। तो ग्रोथ किस फेज में हो रही है? अगर मैं आपसे पूछूं किस फेज में ग्रोथ हो रही है, तो आप कहेंगे सर ये जो ग्रोथ हो रही है ये फाइव प्राइम से थ्री प्राइम की तरफ ग्रोथ हो रही है। इस प्रक्रिया का नाम क्या है? इलोंगेशन, क्योंकि चेन लगातार आर एन ए की बढ़ रही है। ये जो बाहर निकल रहा है ये कौन प्राइम है? फाइव प्राइम, और जिस तरफ आर एन ए बनता जा रहा है वो थ्री प्राइम है। अब तीसरी प्रक्रिया होती है जिसे टर्मिनेटर कहते हैं या टर्मिनेशन कहते हैं। टर्मिनेशन माने अगर ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का ट्रांसक्रिप्शन हो गया है तो प्रक्रिया रुक जानी चाहिए। मैंने देखिए लिखा है, पहला है इनिशिएशन, जब डी एन ए खुलेगा प्रक्रिया शुरू होगी। इलोंगेशन, जब लगातार उसमें बेस जोड़े जाएंगे, ये बेस जो जोड़ रहा है कितना जोड़ रहा है, चालीस से पचास बेस बेस पर सेकंड जोड़ रहा है, ये देखना है, चालीस से पचास बेस पर सेकंड जोड़ रहा है ये एंजाइम जो कोर एंजाइम है। अब तीसरी प्रक्रिया देखिए, तीसरी प्रक्रिया अगर आप देखते हैं तो टर्मिनेशन माने क्या हुआ, ये देखिए टर्मिनेशन माने ये हुआ, आप यहां पर ऐसे डी एन ए बना दें, ऐसे ऐसे यहां पर आप डी एन ए बनाएं, ऐसे थोड़ा सा बड़ा कर दें ताकि लगे कि यहां पर प्रक्रिया चल रही है। यहां पर देखिए इस तरह से आप कर दीजिए और यहां पर आप इसको ऐसे बंद कर दीजिए। फिर यहां पर आइए और यहां पर आने के बाद यहां पर आने के बाद यहां पर आने के बाद यहां पे आने के बाद आप देखिए ऐसे आप आर एन ए आपका बन के लगभग तैयार है। फाइव प्राइम बाहर आ रहा है, थ्री प्राइम बाहर आ रहा है, और यहां पर इस जगह पर एक प्रोटीन है जिसका नाम रो प्रोटीन है, ये आके जुड़ जाएगी। रो प्रोटीन किस तरफ जुड़ेगी? टर्मिनेटर के पास। तो आपको अगर टर्मिनेशन लिखना है तो आप लिखिए ये रो प्रोटीन है, rho protein, rho protein attached with attached with terminator, attached with terminator, terminator मैंने भी आपको बताया है, टर्मिनेटर Terminator and nascent R N A. आप इसका मतलब समझें, नेसेंट आर एन ए माने क्या हुआ? नेसेंट आर एन ए माने वह आर एन ए जो बन के भी बाहर आया है। नेसेंट आर एन ए falls off होगा क्या, जैसे ही यहां पर यह रो प्रोटीन आके जुड़ेगी, मीडियम में आके जुड़ेगी, अगले फिगर में आप देखिए खुला हुआ डी एन ए फिर से बंद हो जाएगा, खुला हुआ डी एन ए फिर से बंद हो जाएगा और ये देखिए ये जो आर एन ए है ये निकल के बाहर चला आएगा इस तरह से। ये नया बना हुआ आर एन ए है, ये निकल के बाहर चला आएगा। तो प्रक्रिया कौन सी हुई? पहला हुआ इनिशिएशन, फिर हुआ इलांगेशन, फिर क्या हुआ टर्मिनेशन। इस तरह से ये पूरी प्रक्रिया प्रोकैरियोटिक सेल में कंप्लीट होती है, इसका ध्यान रखिए। तो आपने भी देखा कि प्रोकैरियोटिक सेल में इनिशिएशन, इलांगेशन और टर्मिनेशन तीन प्रक्रिया हैं। इनिशिएशन को D N A dependent R N A polymerase की सिग्मा सब यूनिट शुरू करता है। इलांगेशन को D N A dependent R N A polymerase की कोर यूनिट सब यूनिट मतलब alpha two beta beta dash omega sigma शुरू करती है, ओमेगा शुरू करती है, और टर्मिनेशन को मीडियम में पड़ी हुई रो प्रोटीन शुरू करती है। अब अगर आप यूकैरियोटिक सेल में देखें कि यूकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन कहाँ हो रहा है, तो अगर आप ट्रांसक्रिप्शन यूकैरियोटिक सेल में देखें तो सबसे पहले तो आप यही लिखेंगे सर यूकैरियोटिक सेल में जो ट्रांसक्रिप्शन होता है वो takes place in nucleus, takes place in nucleus. पहला आप ये लिख सकते हैं कि एक तो न्यूक्लियस में हो रहा है एंड सेल ऑर्गेनेल्स। तो कौन कौन से सेल ऑर्गेनेल्स हैं जिनके के अंदर ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है? आप कहेंगे सर ये दो सेल ऑर्गेनेल्स हैं जिनके अंदर ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है। आपको मैंने इलेवेंथ में सेल बायोलॉजी में आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने पढ़ाया है कि माइटोकॉन्ड्रिया है और दूसरा जो है वो क्लोरोप्लास्ट है। मतलब यूकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन तीन जगह हो रहा है, प्रोकैरियोटिक सेल में हो रहा है, सॉरी कहाँ कहाँ हो रहा है, न्यूक्लियस में हो रहा है, चाहे आप इसे फिगर देख लें, ये न्यूक्लियस है, ये ये न्यूक्लियस है हमारा, यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है इस जगह पर, यहाँ पर डी एन ए का मॉलिक्यूल है, यहाँ से आर एन ए का फॉर्मेशन हो रहा है। दूसरा देखिए ये सेल है, यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डी एन ए है, यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, ये क्लोरोप्लास्ट है, यहाँ पर भी ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है। मतलब प्रोकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन तो साइटोप्लाज्म में हो रहा है, लेकिन यूकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन तीन जगह हो रहा है, क्लोरोप्लास्ट में हो रहा है, फिर देखिए माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा है, फिर तीसरा देखिए न्यूक्लियस में हो रहा है। तीन जगह पर ट्रांसक्रिप्शन यूकैरियोटिक सेल में हो रहा है, एन सी ई आर टी ने इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो वहां पर भी इनिशिएशन, इलांगेशन, टर्मिनेशन तीनों प्रक्रिया सेम है। डिफरेंस क्या है आप देखें, यहां पर प्रोकैरियोटिक सेल में टाइम कब है, अगर आपसे कोई टाइम पूछे तो आप कहेंगे सर ये जो टाइम है ये G one phase, G one and G two phase of cell cell cycle, ये सेल साइकिल जब चलती है तो उसके जी वन और जी टू फेज में होती है। क्या एडिशनल कॉम्प्लेक्सिटीज हैं? अगर आप एडिशनल कॉम्प्लेक्सिटीज देखें कि यूकैरियोटिक सेल में एडिशनल कॉम्प्लेक्सिटीज क्या है, आर एन ए तो बन जाएगा, तो एडिशनल कॉम्प्लेक्सिटीज क्या है आप देखें, तो यहां पर यूकैरियोटिक सेल में जो D N A dependent R N A polymerase है, ये देखिए, ये जो एंजाइम है D N A dependent D N A dependent D N A dependent R N A polymerase जो एंजाइम है, इसके तीन टाइप पाए जाते हैं। D N A dependent R N A polymerase के यहाँ पर तीन टाइप पड़े हुए हैं, इसके थ्री टाइप्स हैं। आप देखें ये तीन टाइप का पाया जाता है, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल में कितनी तरह का था, केवल एक तरह का था। तो अगर आप इसका फर्स्ट टाइप देखिए, फर्स्ट टाइप मतलब D N A dependent R N A polymerase का पहला टाइप क्या बनाता है, तो इससे जो बनता है it transcribes, it transcribes, ऐसे लिख लें, it transcribes, N C E R T मिला लेना है आपको। ये देखिए अट्ठाईस यस लिखिए हाँ, अट्ठारह यस बिल्कुल हाँ, एक और लिखिए फाइव पॉइंट एट यस। कौन से आर एन ए है ये, अगर मैं पूछूं तो ये आर आर एन ए है। ये कौन सा राइबोसोम बनाते हैं, ये एट्टी एस राइबोसोम बनाते हैं। मतलब आप कह सकते हैं कि यूकैरियोटिक सेल में जो आर आर एन ए है अट्ठाईस एस है, अठारह एस है, फाइव पॉइंट एट एस है, जिससे एट्टी एस राइबोसोम का फॉर्मेशन होता है, मतलब राइबोसोमल आर एन ए का फॉर्मेशन होता है, उससे D N A dependent R N A polymerase first बनाता है न्यूक्लियस में ही। और आपने पढ़ा है कि आर आर एन ए का फॉर्मेशन इस सेल के अंदर पड़े हुए न्यूक्लियोलस से होता है। दूसरा देखिए, अगर आप इसका सेकेंड टाइप देखें तो it transcribes, अगर आप इसका देखें it transcribes, it transcribes, ये देखें it transcribes, पूरा ध्यान से देखेंगे, दूसरा आर एन ए बनाता है जिसका नाम एच एन आर एन ए है। इससे एच एन आर एन ए का फॉर्मेशन होता है। अगर आपको एच एन आर एन ए का पूरा नाम लिखना है तो इसका पूरा नाम लिखिए, इसका पूरा नाम है heterogeneous heterogeneous nuclear R N A, heterogeneous nuclear R N A, या इसी के मेच्योर कह सकते हैं इमेच्योर आर एन ए। मतलब वो आर एन ए बनता है जिससे मैच्योर आर एन ए नहीं है, जिससे मतलब प्रोटीन का फॉर्मेशन नहीं होता है। ये एच एन आर एन ए जब इसकी प्रोसेसिंग हो जाती है, मतलब जब प्रोसेसिंग हो जाती है तब इससे ई एम आर एन ए का फॉर्मेशन होता है। मतलब सिंपल लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं कि वहां पर M R N A, R R N A, T R N A एक ही D N A dependent R N A polymerase से बनता है, जबकि यहां पर आर आर एन ए को फर्स्ट बनाता है, एम आर एन ए को सेकंड बनाता है। सिंपल सी लैंग्वेज में सीखना है। थर्ड अगर देखा जाए, या आप यहां देख लें, इसका अगर D N A dependent poly D N A dependent D N A dependent D N A dependent R N A polymerase D N A dependent R N A polymerase third देखा जाए, आर एन ए पॉलीमरेज की जो थर्ड टाइप है वो क्या बनाता है, तो थर्ड वाला अगर आप देखें ना तो थर्ड वाला तीन चीजें बनाता है। क्या क्या बनाता है देखिए, इससे आप लिख सकते हैं it transcribes it transcribes it transcribes कौन कौन सा आर एन ए मिला लीजिए एन सी ई आर टी में, टी आर एन ए बनाता है, मतलब यूकैरियोटिक सेल में T R N A R N A polymerase third बनाता है।
R R N A polymerase first बनाता है, एमआरएनए पॉलीमरेज सेकंड बनाता है। एमआरएनए नहीं डायरेक्ट बनता है, पहले एचएनआरएनए बनता है, तो आर टीआरएनए बनाता है। दूसरा आरआरएनए की five S आरआरएनए की यूनिट बनाता है, ये दूसरी चीज बनाता है। ये देखिए फाइव एस आरआरएनए बनाता है और एक आरएनए और बनाता है जिसका नाम एसएनआरएनए है। अगर आप एसएनआरएनए का पूरा नाम देखें तो इसका पूरा नाम स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए है। मतलब अब आपको समझना है कि आपने छोटी क्लास में तीन तरह का आरएनए पढ़े हैं, कौन कौन से, एमआरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए। अब आपके सामने एक चौथा आरएनए आया है जिसका नाम स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए है, जिस न्यूक्लियस के अंदर पड़ा हुआ है। तो कितने तरह के D N A dependent R N A polymerase हैं? तीन तरह के हैं। पहले से आरआरएनए बनता है, दूसरे से एचएनआरएनए बनता है जो बाद में एमआरएनए में कन्वर्ट हो जाता है, और तीसरा जो होता है उस उससे टीआरएनए बनता है, फाइव एस आरआरएनए बनता है और एसएनआरएनए बनता है। इस तरह से आप देखें तो ये पहली कॉम्प्लेक्सिटी है कि D N A dependent polymerase R N D N A dependent R N A polymerase के कितने टाइप पाए जाते हैं। ये पहला टाइप है, ये दूसरा टाइप है और ये तीसरा टाइप है। दूसरी कॉम्प्लेक्सिटी ये है कि यहां पर आपको प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, प्रोसेसिंग ऑफ प्रोसेसिंग ऑफ क्या, H N R N A, processing of H N R N A into m R N A. मतलब जो एचएनआरएनए है जिसको हेट्रोजीनियस न्यूक्लियर आरएनए कहते हैं, उससे एमआरएनए का फॉर्मेशन करना पड़ता है, जिसमें आपको तीन पढ़ने पड़ते हैं स्टेप्स। पहला स्टेप होता है जिसे हमको पढ़ना पड़ता है कैपिंग, दूसरा स्टेप पढ़ना होता है जिसको हम लोग कहते हैं टेलिंग, और तीसरा स्टेप पढ़ना पड़ता है जिसे कहते हैं स्प्लाइसिंग। ये तीन स्टेप है। मतलब यूकैरियोटिक सेल में दो एडिशनल कॉम्प्लेक्सिटीज हैं। D N A dependent R N A polymerase के तीन टाइप हैं, जबकि एमआरएनए डायरेक्ट नहीं बनता है, बल्कि एमआरएनए से पहले उसका बाप बनता है जिसको एचएनआरएनए कहते हैं। एचएनआरएनए जब प्रोसेस्ड हो जाता है तो उससे एमआरएनए का फॉर्मेशन होता है और तब प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है।